Israel और दूसरे अरब देशों के बीच कॉन्फ्लिक्ट को देखते हुए आइए इस पर एक नज़र डालते हैं कि Mahatma Gandhi के Israel और Palestine को लेकर क्या विचार थे। आगे बढ़ने से पहले बता दें, Gandhi जी ने 1938 में हरिजन में लिखा था, Palestine ठीक उस तरह अरबों का है जिस तरह इंग्लैंड अंग्रेजी लोगों का है या फ्रांस फ्रेंच लोगों का है, जिससे साफ पता लगता है कि वो यहाँ फोर्स के दम पे सेपरेट देश बनाने के सपोर्ट में नहीं थे। बट ऐसा नहीं है कि Mahatma Gandhi यहूदी लोगों के लिए कोई सहानुभूति नहीं रखते थे। उन्होंने हमेशा ये स्पष्ट किया कि यहूदी समुदाय के प्रति उनकी गहरी सहानुभूति थी, जिन्हें उनके धर्म के कारण ऐतिहासिक रूप से अन्याय और अत्याचार सहना पड़ा। उन्होंने ये भी कहा था कि अगर तुलना करनी हो तो जैसा सलूक क्रिश्चियंस ने यहूदियों के साथ किया, वैसा ही भारत में हिंदुओं ने अनटचेबल्स के साथ किया। किसी भी युद्ध और वायलेंस में विश्वास न रखने की सोच रखने के बाद भी Gandhi ने हिटलर के अत्याचार को देखते हुए ये लिख दिया था कि अगर ह्यूमैनिटी के नाम पर और उसके लिए कोई भी उचित युद्ध हो सकता है तो किसी जाति या धर्म के अनकंट्रोल्ड हैरासमेंट को रोकने के लिए जर्मनी के खिलाफ युद्ध पूरी तरह से उचित होगा। यहूदियों के लिए अलग देश की जरूरत को Gandhi ने दो बेसिस पर एक्सेप्ट नहीं किया था। एक की Palestine पहले से ही अरब पैलेस्टीनियंस का घर है, दूसरा ब्रिटेन का यहूदियों को Palestine में बसाने की घोषणा फंडामेंटली एक वायलेंट थॉट है। उनका मानना था कि ये गलत और साथ ही अमानवीय होगा कि यहूदियों को अरबों पर जबरन थोप दिया जाए। Gandhi का कहना था कि कोई भी धार्मिक कार्य बम की मदद से पूरा नहीं किया जा सकता। उन्होंने ये भी कहा कि यहूदी वहाँ केवल अरबों की सहमति और भरोसे से बच सकते हैं और इसके लिए उन्हें ब्रिटिश ताकत की धौंस से खुद को अलग करना होगा। बता दें 1917 के बालफोर डिक्लेरेशन के जरिए इंग्लैंड ने यहूदियों के लिए अलग देश बनाने का वादा किया था। ब्रिटिश ऑथर आर्थर कोस्टलर, जो खुद भी एक ज्यू थे, उन्होंने इस डिक्लेरेशन पर टिप्पणी की थी कि यहाँ तो एक देश ने दूसरे देश से किसी तीसरे देश का वादा कर दिया। Gandhi ने यह भी सवाल उठाया कि अगर यहूदियों को Palestine की जगह चाहिए तो क्या उन्हें अच्छा लगेगा कि उन्हें दुनिया के उन सभी जगहों से हटाया जाए जहां अभी वो रह रहे हैं। देश की स्वतंत्रता के बाद भी पंडित नेहरू की सरकार भी Gandhi के रुख पर कायम रही और भारत उन देशों में शामिल था जिन्होंने Palestine के अरबों और यहूदियों के बीच टकराव से रिलेटेड यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशन के प्रस्ताव के विरोध में मतदान किया था। हालांकि 1950 में भारत ने Israel को एज अ सेपरेट स्टेट के रूप में मान्यता प्रदान कर दी थी, लेकिन 1992 तक ऑफिशियल डिप्लोमेटिक रिलेशंस एस्टेब्लिश नहीं हुए थे। अब बहुत से ऐसे लोग हैं जो Gandhi जी की आइडियोलॉजी को तो बिल्कुल फॉलो नहीं करते, बट उनके द्वारा बोले गए ये थॉट्स जरूर कोट कर देते हैं और बहुतों का ये मानना है कि Gandhi जी को इस पूरे मुद्दे का ज्यादा आइडिया नहीं होगा, इसलिए उन्होंने ऐसा कह दिया था। आपकी इस मुद्दे पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।